हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का आज के इस सेशन में एक बार फिर से स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी जानते हो, रेलवे के एग्जाम्स एक से ज़्यादा शिफ्ट में होते हैं, है ना। हर एग्जाम कम से कम तीन, चार, पाँच, सात, दस शिफ्टों में होता है। तो जब कभी भी रेलवे या कोई भी भर्ती बोर्ड, कोई भी जो भी आपके लिए वैकेंसीज लेके आता है, वो अगर एक से अधिक शिफ्ट होती है तो नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस लगता है। तो यहाँ पर भी रेलवे ने स्पेसिफाई कर दिया है कि आपका नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस जो है वो लगेगा सभी वैकेंसीज में, जितने भी नोटिस ऑन नॉर्मलाइजेशन मेथोडोलॉजी है ना, computer based test exam for all centralised employment notices, मतलब सभी में लगेगा। इसमें क्या रहा, it is notified that all concern that the following normalization methodology for normalization of marks shall be followed by RRBs for normalizing the raw scores of the candidate in the examination conducted in the multiple shift of exams. इसमें परसेंटाइल इक्विवेलेंस मेथड लगेगा, जिसमें सभी तरीके के जितने भी आपके आरआरबी के पेपर हैं, चाहे एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, आरआरबी एएलपी हो, आरआरबी जेई हो, आरपीएफ एसआई हो, आरपीएफ कांस्टेबल हो, टेक्नीशियन हो, कोई भी एग्जाम हो, है ना, पैरामेडिकल के एग्जाम्स हो, सब में नॉर्मलाइजेशन लगेगा। नॉर्मलाइजेशन परसेंटाइल स्कोर मेथड पे लगेगा, है ना। अब ये परसेंटाइल स्कोर मेथड होता क्या, ये सब तुम्हें ज़्यादा सोचना नहीं है, क्योंकि मैं सही बात बताऊं, तुम बस ये मानो कि नॉर्मलाइजेशन होगा। नॉर्मलाइजेशन का सबसे ज़्यादा नुकसान उस बच्चे को होता है जो ज़्यादा तुक्के लगाता है। तो तुक्केबाजी मत करना, कोशिश करना ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही हो, क्योंकि जितने क्वेश्चन आप गलत करोगे, जितने ज़्यादा निगेटिव आपके जाएंगे, नॉर्मलाइजेशन का उतना ही नुकसान होगा। क्या होता है, मैं आपको एक बहुत एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे एक क्वेश्चन आया जो बहुत सिंपल है, है ना, और उसको निन्यानवे परसेंट बच्चों ने सही किया, एक परसेंट ने गलत किया, तो नॉर्मलाइजेशन में आपको बहुत ज़्यादा घाटा होगा। लेकिन एक ऐसा क्वेश्चन आया जो बहुत टफ है, निन्यानवे परसेंट ने गलत किया, आपने सही कर दिया, तो आपको नॉर्मलाइजेशन में एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे उस क्वेश्चन के बेस पे भी। तो बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट होता है नॉर्मलाइजेशन का, लेकिन फर्क पड़ता है जो बच्चा ज़्यादा नेगेटिव मार्किंग, ज़्यादा तुक्केबाजी करता है। बाकी आपकी शिफ्ट टफ आएगी, इजी आएगी, ये तो कोई आपको तो पता नहीं, आप कोई एस्ट्रोलॉजर तो हो नहीं कि आपको पहले से पता चल गया कि भाई मैं आज पेपर देने जाऊंगा, मेरी शिफ्ट टफ आएगी तो मुझे नॉर्मलाइजेशन के फालतू मार्क्स मिलेंगे या मेरी इजी आएगी। तो आप अपनी तरफ से तो बेस्ट दे के आओगे, ऑब्वियस बात है, है ना। इन्होंने बस ये स्पेसिफाई कर दिया कि हम नॉर्मलाइजेशन करेंगे, वो हर साल भी होता है। कौन सा फॉर्मूला लगाते हैं वो सबको पता है, लेकिन इस फॉर्मूले से आपका कोई लेना देना नहीं है। आप क्या करोगे, परसेंटाइल स्कोर कैसे निकाला जाता है, ये कहता है number of candidate appeared in the shift, मतलब उस शिफ्ट में कितने बच्चे अपीयर हुए, with raw marks equal to और लेस देन द कैंडिडेट, उतने कैंडिडेट से इक्वल और लेस देन देखा जाता है, divided by the total number of candidate who appear in the shift, उस शिफ्ट में टोटल अपीयर जो हुए इनटू हंड्रेड, बस।
बाकी ये मेथड आपके काम का नहीं है यार, है ना। ऐसा नहीं है कि इस मेथड से आपका कोई यूज़ है या इस मेथड में आपका कोई फ़ायदा है, नहीं। आपका फ़ायदा है तैयारी करने में, इन सब चीज़ों पर ध्यान ना देने में। इन सब चीज़ों पर ध्यान ना देते हुए आप अपनी तैयारी करिए, अपनी प्रिपरेशन करिए अच्छे से, कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाएं आप, है ना। पीडब्ल्यू ऐप में मॉक टेस्ट अवेलेबल है फ्री, बहुत ज़्यादा पीडब्ल्यू ऐप में फ्री मॉक टेस्ट अवेलेबल है। तो पीडब्ल्यू ऐप में फ्री मॉक टेस्ट अवेलेबल है, आप जितने ज़्यादा हो सके फ्री मॉक टेस्ट अवेलेबल जो है उनको लगाइए, है ना, क्योंकि मॉक टेस्ट से ही फ़ायदा होगा अल्टीमेटली। नॉर्मलाइजेशन क्या है क्या नहीं है, इन सबसे कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप मॉक टेस्ट कितने लगाओगे ये फ़ायदा होगा। एग्जाम जाने से पहले कम से कम पंद्रह बीस मॉक लग जाए, कम से कम पंद्रह बीस, ज़्यादा लगा लो तो और बढ़िया है। तो इतने तो मिनिमम आपको लगाने ही है। बाकी आपकी तैयारी कराने के लिए पूरी पीडब्ल्यू की टीम आपके साथ है, है ना। एनटीपीसी, ग्रुप डी, एएलपी, सारी क्लासेस आप लोगों के लिए चल रही हैं, है ना। आरपीएफएसआई, बहुत सारी क्लासेस जो है वो आप लोगों के लिए चल रही है, डेली चल रही है, यूट्यूब पर चल रही है, फ्री क्लास है, है ना, डेली यूट्यूब क्लासेस है। इवन रीजनिंग के तो टॉपिक वाइज वन शॉट भी चल रही है हर दिन, उसको भी आप ले सकते हैं। तो ये क्लास जो है मयूर सर लेते हैं, सुबह सात बजे करंट अफेयर्स होती है, सुबह आठ बजे प्रेम सर की साइंस की क्लास होती है, सुबह नौ बजे भाग्यश्री मैम की जीके जीएस की क्लास होती है, सुबह दस बजे मैं स्वयं आपको रीजनिंग पढ़ा रहा हूँ एकदम ज़बरदस्त तरीके से। ग्यारह बजे अभी मेरे बाद इस सेशन को एंड होते ही एकदम रविंदर सर ग्यारह बजे मैथ्स की क्लास लेके आएंगे। तो ये सारी क्लासेस भी आपकी यूट्यूब पर फ्री चल रही है। इसके अलावा आप group D, N T P C, R P F S I किसी भी एग्जाम्स की तैयारी रेलवे की करना चाहते हैं, क्योंकि रेलवे ने भी अपना कैलेंडर जारी कर दिया तो हर साल वैकेंसी आएंगी, तो अगले एक साल तक जो भी एग्जाम्स आएंगे उनकी तैयारी अगर आप एक ही बार में करना चाहते हैं और एक साल तक जो भी बैचेज आएंगे वो आपको बाद में फ्री मिलते जाएंगे, तो आप जुड़ सकते हैं रेलवे के महापैक के साथ, जिसका एक साल का सब्सक्रिप्शन प्राइस है केवल चौदह सौ निन्यानवे रुपये, मात्र चौदह सौ निन्यानवे। इसमें आपको topic wise, DPP, mock test, test series सब कुछ मिलेगा, करंट अफेयर मैगजीन, बहुत सारी चीज़ें। तो आप सभी लोग रेलवे का महापैक लेकर के अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं, ठीक है। चलिए, so thank you guys, information आप तक पहुंचानी थी, आप तक पहुंचा दी है। मेहनत करते रहिए, इसी तरह Railway Exams Wallah के साथ जुड़े रहिए और अपनी तैयारी को बेहतर बनाते रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद, आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।